तो थ्री एक्स स्क्वायर, देखो क्या है क्वेश्चन तो पढ़ लें। यदि द्विघात समीकरण three x square minus twelve x plus m बराबर जीरो के मूल बराबर है तो m का मान ज्ञात कीजिए। देखिए सेम क्वेश्चन है जैसा अभी हमने किया था, वहां पे k का मान निकालना था, यहाँ पे m का मान। तो समीकरण दिया है हमें, लिख लें जरा three x square minus twelve x plus m बराबर जीरो। ठीक है, दिए गए समीकरण की तुलना व्यापक समीकरण से करने पर लिख दें, दिए गए समीकरण की तुलना व्यापक समीकरण व्यापक समीकरण से करने पर से करने पर तो देखो क्या होगा हमारा, यानी व्यापक समीकरण क्या होता है, a x square plus b x plus c बराबर जीरो। तो यहाँ से ए का मान क्या निकला तीन, बी का मान क्या निकला माइनस का बारह, माइनस के बारह, ठीक है, और सी का मान क्या है m है। ठीक है, अब रख दो, चूंकि मूल बराबर है, मूल क्या है बराबर है, मूल बराबर है, इसलिए d का मान क्या होगा जीरो के बराबर होगा। D क्या है हमारा, क्या होता है विभेदक b square minus four a c होता है। क्या होता है b square minus four a c. Value put कर दो जरा, वैल्यू पुट करेंगे तो देखो क्या होगा, माइनस के ट्वेल्व का स्क्वायर, बी का मान कितना है minus twelve, minus four a c, four into a into c मतलब एम बराबर जीरो। ये चल रहा है बराबर में, वैल्यू पुट कर दी। अब चलिए ये कितना होता है बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस है ना, माइनस चार तिया बारह एम बराबर जीरो। तो माइनस देखो इधर बारह एम को उधर ले जाओ, एक काम करो, यानी एक सौ चौवालीस बराबर बारह एम, तो m बराबर कितना हो गया एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बट्टे बारह। अब बारह से काटेंगे तो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, यानी बारह ही आगे निकल के, तो m बराबर कितना आ गया बारह। M का मान कितना आ गया बेटा बारह। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो गया D. Option number D is a right answer. बताओ कोई दिक्कत?